वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम करवा चौथ की कहानी सुनने जा रहे हैं। साथ ही हम गणेशजी की कहानी सुनेंगे और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देते समय क्या बोला जाता है वह भी सुनेंगे। कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत सुहागिन स्त्रियां बड़े ही प्रेम भाव से करती है। इस दिन सौभाग्यवती स्त्रियां पति के स्वास्थ्य और दीर्घायु और मंगल कामना के लिए इस व्रत को निराहार रहकर करती है और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद ही व्रत को खोलती है। आइए अब हम करवा चौथ की एक पौराणिक कथा सुनते हैं। एक गांव में एक साहूकार दंपति अपने सात बेटा बहू और एक बेटी के साथ रहते थे। तब एक बार सेठानी ने अपनी सातों बहुओं और बेटी के साथ कार्तिक कृष्ण करवा चौथ का व्रत रखा। उस लड़की के भाई हमेशा अपनी बहन के साथ ही भोजन करते थे। उस दिन भी भाइयों ने बहन को भोजन करने के लिए बोला। तब बहन बोली कि भैया आज मेरा करवा चौथ का व्रत है, इसलिए चांद उगेगा तभी खाना खाऊंगी। भाइयों ने सोचा कि बहन को भूखी रहना पड़ेगा, इसलिए एक भाई ने दिया जलाया और दूसरे भाई ने चलनी लेकर पहाड़ी पर चढ़ गया और दिया रखकर उसके ऊपर चलनी ढक दी और अपनी बहन को रोशनी दिखाते हुए बोले कि बहन चांद उग आया है, तुम अर्घ्य दे दो। तब बहन ने अपनी भाभियों से कहा कि भाभी चांद उग आया है, आप भी चांद देख लो और अर्घ्य दे दो। भाभियां पूरी सच्चाई जानती थी, तो भाभियों ने कहा कि भाई साहब यह चांद तो आपके लिए ही उगा है, इसलिए आप ही चांद देख लो, हमारा चांद तो रात्रि में ही उगेगा। बहन ने नकली चांद को अर्घ्य दिया और अपने भाइयों के साथ खाना खाने के लिए बैठ गई। जैसे ही उसने पहला घास तोड़ा तो उसमें बाल आ गया, दूसरा घास तोड़ा तो छींक आ गई और भोजन का तीसरा घास तोड़ा तो ससुराल से बुलावा आ गया कि बेटा बहुत बीमार है, बहू को घर भेज दीजिए। माँ ने अपनी बेटी को सुहागन वाले कपड़े पहनाने के लिए बक्सा खोला। तीन बार बक्सा खोला, लेकिन तीनों ही बार कभी सफ़ेद, कभी काला तो कभी नीले रंग के साड़ी हाथ में आ रही थी। तब माँ ने सफ़ेद साड़ी के चारों पल्लू को हल्दी से रंग दिया और अपनी बेटी को पहना दिया और साथ ही उसे एक सोने का सिक्का दिया और कहा कि बेटी, रास्ते में जो भी मिले उनके सबके पांव छूती हुई जाना और जो तुझे पूरा आशीर्वाद देवे उसे यह सोने का सिक्का देकर पल्लू में गांठ बांध लेना। उसके बाद साहूकार की बेटी अपने ससुराल की ओर चल दी। पूरे रास्ते जो भी उसे मिलता वह सबके पांव छूती हुई जाती, लेकिन सभी उसे कहते जीती रह, खुश रह, लेकिन किसी ने भी उसे अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद नहीं दिया। जब वह ससुराल के दरवाजे पर पहुंची तो जेठ की लड़की झूला झूल रही थी। साहूकार की बेटी ने उसके पांव छुए तो वह बोली, शीली हो, सपूती हो, गूढ़ सुहागन हो, सात बेटा बेटी की माँ हो। यह सुनते ही साहूकार की बेटी ने उसे सोने का सिक्का दिया और पल्लू में गांठ बांध ली। अंदर गई तो उसने देखा कि उसका पति मरा हुआ पड़ा था। घर वाले अर्थी पर सजाकर उसे ले जा रहे थे। तब बहू ने अपने मरे हुए पति को जलाने के लिए ले जाने नहीं दिया। सभी लोगों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन वह बोली कि आप मेरे लिए अलग से झोपड़ी बना कर के दे दो, मैं अपने मरे हुए पति को लेकर उसी में रहूंगी। तब उसे जंगल में एक झोपड़ी बना कर के दे दी। सास रोज बचा कुचा ठंडा बासी भोजन कभी दासी के साथ तो कभी अपनी बेटी के साथ बहू के पास भोजन भेजती और कहती कि जा मुर्दा सेवनी को रोटी दे आ। इस तरह समय बीतने लगा। कुछ समय के बाद माघ मास की तिल चौथ आई तो चौथ माता साहूकार की बेटी से बोली कि करवा पिला तू करवा पिला, भाइयों की प्यारी करवा ले, दिन में चांद देखने वाली करवा ले। तब साहूकार की बेटी बोली कि हे चौथ माता, मेरा उजड़ा हुआ सुहाग तो आपको ही बनाना पड़ेगा, मेरे पति को आपको ही जीवित करना पड़ेगा, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, आप मुझे माफ़ कर दीजिए। तब चौथ माता बोली कि मेरे से बड़ी तो बैसाख की चौथ आएगी, तू बैसाख की चौथ से सुहाग मांगना। इस तरह फिर बैसाख की चौथ आई। तब साहूकार की बेटी बैसाखी चौथ के पांव पकड़ ली और बोली कि हे माता, मेरे पति को जीवित कर दीजिए। तब बैसाख की चौथ बोली कि मुझसे बड़ी तो भादवे की चौथ आएगी, वही तुझे सुहाग देगी। कुछ महीनों के बाद भादुड़ी चौथ स्वर्ग से नीचे उतरी। भादुड़ी चौथ ने साहूकार की बेटी से कहा, करवा पिला करवा पिला, भाइयों की प्यारी करवा ले, सात भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चांद देखने वाली करवा ले। तब साहूकार की बेटी भादुड़ी चौथ माता के पांव पकड़कर बोली कि हे चौथ माता, अब आप ही मेरे पति को जीवित कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। तब भादुड़ी चौथ माता साहूकार की बेटी से बोली कि मुझसे बड़ी तो करवा चौथ है, वह ही तुझसे नाराज है, यदि तूने उसके पैर छोड़ दिए तो फिर तेरे पति को कोई भी जीवित नहीं कर पाएगा।
इस तरह समय बीतने लगा। उसके चार महीने के बाद कार्तिक का महीना आया। कार्तिक चौथ के दिन स्वर्ग से चौथ माता नीचे उतरी। चौथ माता आई और गुस्से से साहूकार की बेटी से बोली कि सात भाइयों की बहन करवा ले, दिन में चांद देखने वाली करवा ले, व्रत भांडनी करवा ले। साहूकार की बेटी ने चौथ माता के पांव पकड़ लिए और वह रोने और गिड़गिड़ाने लगी कि हे चौथ माता, मैं ना समझ थी, मुझे इतना बड़ा दंड मत दीजिए। तब चौथ माता बोली कि मेरे पैर क्यों पकड़कर बैठी है। तब साहूकार की बेटी बोली कि हे चौथ माता, अब आपको ही मेरी बिगड़ी बनानी पड़ेगी, आपको मुझे मेरा सुहाग देना ही पड़ेगा, क्योंकि आप तो जगत की माता हैं और सबकी इच्छा आप ही पूरी करती हैं। तब साहूकार की बेटी की विनती से चौथ माता खुश हो गई और उसे अमर सुहाग का आशीर्वाद दिया। तब चौथ माता ने आंख में से काजल लिया, चट्टी उंगली में से मेहंदी निकाली, टीकी में से रोली निकाली और उसे पानी में घोलकर उसका छींटा मुर्दापति के ऊपर डाला। वह आंख मलते हुए उठकर खड़ा हो गया और बोला कि मुझे तो बहुत नींद आई। उसके बाद चौथ माता अंतर्ध्यान हो गई। तब साहूकार की बेटी अपने पति से बोली कि मैं तो बारह महीने से सोई भी नहीं हूँ, मुझे तो चौथ माता ने सुहाग दिया है। और वह पूरी सच्चाई फिर उसने अपने पति को बताई। तब उसका पति बोला कि हमें चौथ माता का विधि विधान से उद्यापन करना चाहिए। तभी उसकी ननद रोटी लेकर आई। जब उसने दो जनों की बोलने की आवाज़ सुनी तो वह भागी भागी अपनी माँ के पास गई और बोली कि माँ, भाभी तो किसी से बातें कर रही है, झोपड़ी में से तो दो जनों के बोलने की आवाज़ आ रही है। उसी समय सासू भी भागी भागी आई और उसने देखा तो बेटा बहू चौपड़ पासा खेल रहे हैं। यह देखकर वह बहुत खुश हुई और बहू से पूछने लगी कि यह सब कैसे हुआ। तब बहू ने अपनी सास से कहा कि मेरे ऊपर तो चौथ माता टूटी है, मुझे तो चौथ माता ने सुहागन होने का आशीर्वाद दिया है। तब बहू ने सासू के पैर छुए और सासू ने उसे अमर सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद दिया। तभी दोनों पति पत्नी का गठबंधन जुड़ गया। यह सब चौथ माता का चमत्कार मानने लगे। चौथ माता का व्रत सभी सुहागिन महिलाओं को अपने पति की लंबी आयु के लिए करना चाहिए और तेरह चौथ का व्रत करने के बाद उद्यापन करना चाहिए। हे चौथ माता, जैसा साहूकार की बेटी को सुहाग दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इसके बाद में गणेशजी की कहानी सुननी चाहिए, वो इस तरह है।
एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। वे सभी बहुत गरीब थे। बुढ़िया माई रोज गणेश भगवान की पूजा किया करती थी। तब एक दिन गणेश भगवान बुढ़िया माई की पूजा से प्रसन्न हुए और उसे रात्रि में स्वप्न में आकर कहा कि हे बुढ़िया माई, मैं तेरी पूजा पाठ से बहुत प्रसन्न हूँ, तू अपने लिए कोई एक वर मांग ले। बुढ़िया ने कहा कि हे गणेश जी भगवान, मुझे तो मांगना नहीं आता। गणेश जी ने कहा कि तू अपने बेटा बहू से पूछ ले, मैं कल फिर आऊँगा। ऐसा कहकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसने अपने बेटा बहू से अपने स्वप्न वाली बात कही। तो बेटे ने कहा कि माँ, तुम तो धन मांग लो। बहू ने कहा कि आप पोता मांग लो। तब बुढ़िया माई सोचने लगी कि ये दोनों तो अपने ही मतलब की बातें कर रहे हैं। तब बुढ़िया माई ने पड़ोसन से पूछा तो पड़ोसन ने कहा कि तू धन और पोते को लेकर क्या करेगी, तू तो अपने लिए आंखें मांग ले ताकि तेरी आगे की जिंदगी सुधर जाए। उसके बाद बुढ़िया माई मनी मन सोचने लगी कि मैं ऐसा क्या मांगूं कि मेरा बेटा भी खुश हो जाए, बहू को पोता भी मिल जाए और मेरी आंखें भी आ जाए। खूब सोच विचार करने के बाद बुढ़िया ने मन ही मन सोच लिया। उसके बाद बुढ़िया माई रात्रि में सो गई। अर्धरात्रि को गणेश भगवान बुढ़िया के स्वप्न में आए और बोले कि बुढ़िया माई, मांग तुझे क्या चाहिए। तब बुढ़िया माई बोली कि हे गणेश जी भगवान, मैं सोने के कटोरे में पोते को दूध पीता हुआ देखना चाहती हूँ। गणेश भगवान ने बुढ़िया माई से कहा कि बुढ़िया माई, तूने तो मुझे ठग लिया, तूने तो एक ही वर में सब कुछ मांग लिया। और तथास्तु का वरदान देकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसने देखा कि उसका पोता सोने के कटोरे में दूध पी रहा था और उसका घर सुंदर महल में बदल गया और पूरे घर में अन्न धन के भंडार भर गए। हे गणेश जी भगवान, जैसा आपने बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुक्कारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इसके बाद रात्रि को चंद्रमा को अर्घ्य देते समय बोलना चाहिए। चांदा देखी चांदनी, हरिया बांस की नींव, पीला पहने आप के, पीलो खायो बाप के, करवा चौथ के चांद ने सुहागन घड़ी अर्घ्य देवे। या फिर आप यह भी बोल सकते हैं, सोना की सी साकली, गले मुत्या रोहार, चौबाती को दीवलो, चार पहर की रात, आम तले मारो सासरो, नीम तले मारो पीर, चारू गेला यू बवे जय कीड़ी की सीनार, करवा चौथ का चांद ने अर्घ देवता, जीवो वीर पूत भरतार। और तीसरा अर्घ देते समय आप ये भी बोल सकते हैं, चांदा हेलो उगियो हरियाबास कटाए, साजन उबा बारने आखा पाती लाए, सोना की सी सांकली गले मुत्यारो हार, करवा चौथ का चांद ने अर्घ देवता जीवो वीर पुत भरतार। इस तरह आज हमने करवा चौथ की कहानी सुनी, साथ ही गणेश जी की कहानी सुनी और रात्रि में चंद्रमा को अर्घ्य देते समय क्या बोला जाता है वह सुना। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।